हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं pudumjee पेपर्स की। यहाँ पर एक सर का कमेंट आया था, मोहम्मद नईम इनका नाम है और इनको इसके analysis चाहिए थे। क्विकली इसके analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप नोटिस कर रहे होगे कि स्टॉक एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है, बड़ा चैनल है और फॉर्मेशन भी उसी हिसाब से बनती हुई नजर आई है। सपोर्ट रेजिस्टेंस की कुछ फॉर्मेशन है, यहाँ पे ऊपर रेजिस्टेंसेस चल रही हैं और सपोर्ट चैनल बहुत सही है, स्टॉक कहीं यहाँ वहाँ नहीं भाग रहा है। बस ये जो आप देख रहे हो कि एक सडन वोलेटाइल मोमेंटम है स्टॉक में कई जगह, ये वो है जब स्टॉक के नतीजे सही रहते हैं या थोड़े बिगड़े रहते हैं तब की बात है ये। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं नोटिस करने के लिए, तो एक हो गया बड़ा चैनल जो ऊपर कुछ लेवल्स के साथ साथ चलता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पे एक फॉर्मेशन और बनती हुई नजर आ रही है। यहाँ से अगर आप कैप्चर करें इसको तो आपको फॉर्मेशन सामने आएगी। ये कुछ ऐसा सा मोमेंटम बन रहा है स्टॉक में और यहाँ से अगर स्टॉक सही चलता है आप देखेंगे कंसिस्टेंटली ट्रेंड लाइन पे हिट्स हो रहे हैं। यहाँ पे ऑलरेडी पहले स्टॉक ने कोशिश करी ऊपर जाने की, नहीं जा पाया, नीचे आया तो यहाँ भी कोशिश करी स्टॉक ने जाने की, ऊपर नहीं जा पा रहा है स्टॉक। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे वाले जो ट्रेंड लाइन है इस पर सपोर्ट बहुत अच्छा बन रहा है और ऊपर वाले पर रेजिस्टेंसेस बहुत सही जा रही हैं। तो यहाँ पे एक मोमेंटम बन सकता है कहीं आके एक ब्रेकआउट का। अगर वो सही रहता है तो फिर आप देखेंगे स्टॉक में आने वाले दिनों में तेज़ी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। तेज़ी के साथ साथ फिर जो फाइनल target अपना होगा ऊपर की दिशा में सिक्सटी रुपीज़ तक का जाएगा, क्योंकि इस चैनल के अंदर का वही target है और जो सबसे सही target देखने को मिलेगा वो यहाँ कहीं सिक्सटी तक जाएगा। उसके पहले एक और बड़ा मोमेंटम रहेगा, क्योंकि आप देखेंगे फिफ्टी के लेवल से अब रेजिस्टेंस ज़्यादा देखने को मिल रही है यहाँ पे। तो फिफ्टी के लेवल पहले ही आपको देखने को मिल रहा है रेजिस्टेंस है, और जो फ्राइडे के सेशन में मोमेंटम रहा है यहाँ पे देखेंगे अगर तो बायर्स थे अपने फोर्टी एट के पास और स्टॉक अपना भागा तो ऊपर गया, एग्जैक्ट फिफ्टी से फिर से रिवर्सल देखने को मिला है। तो यहाँ पे सेलिंग अपन को देखने को मिल रही है फिफ्टी से अब। तो फिफ्टी एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इसीलिए ऑब्वियसली सेलर्स वहाँ रहेंगे। सस्टेन करेगा फिफ्टी का लेवल तो फिर आप देखेंगे यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा और ये ट्रेंड लाइन के ऊपर एक बार निकल जाता है अगर, तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेना शुरू करेगा। थोड़ा सा फॉल भी आ सकता है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ से ट्रेंड लाइन नीचे जा रही है, बट नीचे से जब ये वाली ट्रेंड लाइन शिफ्ट होगी तो ये ट्रेंड लाइन ऊपर भी लेके जा रही है। तो वो डिपेंड करता है कि ये स्लगिश मोमेंटम के साथ जाएगा या फिर तेज़ी से ऊपर भागेगा, वो डिपेंड करता है इस ट्रेंड लाइन पे या फिर यहाँ पे ब्रेकआउट देने पे। बाकी स्टॉक के नतीजे सारे सही रहे थे। यहाँ पे एक नज़र नतीजों पे भी डाल लेते हैं, आपको और बेहतर समझ आएगा। यहाँ आप देख रहे होगे सेल्स जो थी इस बार इनकी वन नाइन्टी फाइव सी आर रही हैं, ये कम हो गई हैं कहीं ना कहीं। आप देखेंगे लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में ये दो सौ ग्यारह की थी। एक्सपेंसेस इसी हिसाब से देखें तो कम हैंगे, लास्ट टाइम ये बड़े थे, लास्ट ईयर वन एट्टी फाइव थे, इस बार वन सिक्सटी नाइन सी आर हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट सेम है twenty six twenty six C R. Other income की बात करें तो सेम है।
इंटरेस्ट इस बार एक सी आर से बढ़ा है, अफेक्टेड उतना नहीं रहता है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप देखें तो सेम है, twenty four C R last year last year भी वही था एंड नेट प्रॉफिट भी उतना ही निकल के आया एटीन सी आर। तो नतीजे सही रहे हैं स्टॉक के, कोई कमी नहीं है। थोड़ा साइडवेज चल रहा है अभी, और यहाँ पे देखेंगे साइडवेज के साथ साथ बुलिश मोमेंटम पकड़ रखा है स्टॉक ने। यहाँ जब ये फॉल आया था आप देखेंगे ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर के बाद सारे ही चार्ट में ही आप देखेंगे ऐसा ही मोमेंटम है सडन फॉल का। फॉल इसलिए आया था क्योंकि यहाँ पे निफ्टी थोड़ा करेक्ट हो रहा था, उसके बाद फिर ये मोमेंटम पकड़ा स्टॉक ने और निफ्टी भी उसी हिसाब से भागते हुए गया। तो यहाँ पे थोड़ा साइडवेज है, ये लेवल जैसे ही क्रॉस करता है साइडवेज के साथ साथ अगर देखें तो सीधी बात है प्रेशर है, अंडर प्रेशर है स्टॉक और ऊपर की ट्रेंड लाइन निकल नहीं पा रहा है। ऑलरेडी आप देखें तो यहाँ पे एक दो दो हिट्स तो ये ट्रेंड लाइन पे हैं, बाकी आप देखेंगे फिफ्टी के साइकोलॉजिकल लेवल पे बहुत ज़्यादा हैं। तो ये साइकोलॉजिकल लेवल जैसे ही सस्टेन होकर निकलता है आपका स्टॉक अच्छा चलेगा। और target अपने रहेंगे पहले फिफ्टी फाइव, ज़्यादा नहीं मान के चलेंगे फिफ्टी फाइव इसलिए, and to be precise fifty two ही मान लीजिए आप, फिफ्टी टू, क्योंकि छोटा स्टॉक है यहाँ तक, और फिफ्टी फाइव तक आपके सेलर्स कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे आपको, यहाँ कहीं तक आपके सेलर्स पीछा नहीं छोड़ेंगे, ये इस लेवल तक यहाँ सेलर्स रहेंगे। फिफ्टी फाइव जैसे ही क्रॉस करेगा स्टॉक फिर अच्छा चलेगा, सिक्सटी भी क्रॉस करने की दम रखता है। फिर मेन प्रॉब्लम यहीं तक रहेगी, क्योंकि पहले भी आप देखेंगे फिफ्टी की फाइव के लेवल से रिवर्सल आए हैं, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ साइकोलॉजिकल लेवल के पाँच पॉइंट पहले और पाँच पॉइंट बाद तक हमेशा सेलर्स देखने को मिलेंगे, तो वो यहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे आने वाले दिनों में। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी होंगी pudumjee paper में कि क्या मोमेंटम हैगा, कैसा चलने वाला है। नो डाउट स्टॉक सही चल रहा है, आप देखेंगे दिन पे दिन स्टॉक बुलिश मोमेंटम पकड़ रहा है कहीं ना कहीं, छोटे छोटे पुलबैक्स आते हैं। अभी के लिए जो हर्डल है फिफ्टी का है, ये सस्टेन करेगा तो अच्छा निकलेगा जैसे पहले निकला था। और यहाँ पे जब गिरा था अपना ये बारह सितंबर के आसपास, पहले भी एक बड़ा फॉल है, आपको ये दिख रहा होगा। ये क्यों गिरा था? क्योंकि इन्फ्लेशन डेटा आया था उस टाइम सितंबर वाला, तब फॉल हुआ था। उसके बाद फिर यहाँ ये निफ्टी करेक्ट हो गया, तब फॉल आया। अदरवाइज कोई ऐसे बड़े मेजर फॉल नहीं है स्टॉक में, पूरा मार्केट ही हिला है तब गिरे हैं। ये कुछ रहता है कि आप देखेंगे मल्टीपल इंडिकेटर्स रहते हैं, उनके हिसाब से स्टॉक कभी हाई हो जाता है कभी लो, ये उसका फॉर्मेशन रहती है। अदरवाइज स्टॉक सही दिशा में जा रहा है, नतीजे भी अच्छे हैं। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ आपको क्लियर होंगी, क्या मोमेंटम रहेगा, क्या आपकी बाइंग लेवल है। बाइंग लेवल्स भी अगर मैं बताऊँ कुछ तो फिफ्टी के बाद ही बाय करिए। फिफ्टी के बाद इसलिए क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन हो जाने दीजिए, सस्टेन हो जाएगा तो फिर आप देखेंगे बायर्स थोड़े खुल के एक्टिवनेस के साथ बाय करेंगे। और यहाँ से क्योंकि अगर रिजेक्शन फिर से देता है तो यहाँ कहीं यहाँ सपोर्ट लेने आएगा फोर्टी सेवन, तो भी फिफ्टी target रहेगा एक हर्डल की तरह। तो फिफ्टी सस्टेन हो जाने दीजिए अगर कोई लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ी बाय कर रहा है तो फिफ्टी के हिसाब से आपको एक सही target दिखेगा, क्योंकि फिफ्टी जब तक हर्डल है तब तक थोड़ी दिक्कत है। फिफ्टी काफ़ी दिन से निकला नहीं है स्टॉक, तो मैं नहीं चाहता कि आपके पैसे फंस जाएं कि फिफ्टी के target के पहले ले लिया और फिफ्टी से रिवर्सल आ गया, तो थोड़ा वेट कर लीजिए। अगर फिफ्टी एक बार सस्टेन कर जाता है तो फिर अच्छे टारगेट्स देखने को मिलेंगे। सस्टेन करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि सस्टेन हो जाएगा तो यहाँ जो अभी सेलर्स हैं वो बायर्स बन जाएंगे पूरे, तो उनके पर्सपेक्टिव से फिर बायर्स यहाँ पे ज़्यादा हावी रहेंगे और सेलर्स को फिर ऊपर ढकेलते हुए जाएंगे वो। तो ऐसे चलेगा आपका स्टॉक। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.